हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार सभी का स्वागत है judiciary IQ के प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अमित आनंद। कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, जी हाँ, नमस्कार। और जैसा कि आपको पता है कि हमारे चैनल पे जुडिशरी से रिलेटेड सारी बातें होती हैं, मगर जो क्वेश्चंस आपके लॉ से रिलेटेड है, सोसाइटी से रिलेटेड है, हम उन्हें भी उठाने की कोशिश करते हैं कि आखिर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, आखिर हाई कोर्ट में क्या हुआ। आज का ऐसा ही एक वीडियो आपके सामने मैं लाने वाला हूं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले तो आप लोग वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर ले आप, वीडियो को शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि जिन्हें भी मेंटरशिप चाहिए होती है, मेंटरशिप क्या होता है, कभी-कभी रात में, दिन में, सुबह ऐसे ख्याल आते हैं कि यार क्या करूं, यहाँ पे अटक रहा हूँ, मेंस के सवाल कहाँ से अटेम्प्ट करें, प्रीलिम्स कैसे क्लियर करें, इंटरव्यू के लिए कैसे तैयारी करें, या तो जुडिशरी के लिए तैयार कैसे हों। तो वैसे सवालों के लिए आप जुड़ सकते हैं फ्री मेंटरशिप ग्रुप में, जहां पे जुड़ के आप अपने सवाल सामने रखिएगा और आपको उसका जवाब भी ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे दिए गए स्कैनर के थ्रू आप जुड़ सकते हो, या तो नीचे दिए गए नाम को आप टेलीग्राम पे सर्च करिए और वहां पे आप ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए। <clears throat> चलिए मुद्दा क्या है देखा जाए तो मुद्दा ये कहता है that a husband relatives body, that a husband relatives body shaming wife is cruelty. जी हाँ, क्रुएल्टी है, 498 ए में क्रुएल्टी है, ये केरला हाई कोर्ट में कहा गया है। तो कहने का तात्पर्य क्या है, अगर पति या पति के रिश्तेदार, भैया भाभी, माता पिता, जो भी रिलेटिव, अगर बीवी को, वाइफ को, पत्नी साहिबा को अगर वो body shame करते हैं कि तुम थोड़ी पतली हो, मोटी हो, या तो किसी भी प्रकार से body shaming करते हैं, तो वो क्रुएल्टी होगा 498 ए आईपीसी में, और ये एक लैंडमार्क केस है। अब the court also held that spouse of husband sibling who reside in the same matrimonial home as the wife would fall under the term relative under section 498A। क्या कहता है कि अगर पति के जो भ्राताश्री हैं, जो जो भाई हैं, है ना, अगर वो भी उसी घर में रह रहे हैं जहां पे मियाँ बीवी साथ में रह रहे हों, अगर वो भी उसी घर में रह रहे हैं तो वो भी रिलेटिव के डेफिनेशन में जरूर आएंगे। चलिए देखते हैं मुद्दा क्या है। The Kerala High Court recently observed that a husband or his family member body shaming the wife would prima facie amount to cruelty under 498A. अब क्रुएल्टी तो है, 498 है, आईपीसी है, अब भारतीय न्याय संहिता भी हो गया है। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्रुएल्टी को भारतीय न्याय संहिता में किस धारा में लिखा गया है। साथ ही साथ Justice, Honorable Justice A. Badruddin said that the act of body shaming would be covered by explanation A to 498A IPC.
जहां पे कहा जाता है कि क्रुएल्टी ऐसा मैनर का हो कि जो बीवी है, जो वाइफ है, जो वुमेन है, वो आत्महत्या करने पे मजबूर हो जाए। मतलब इतने उससे मेंटल टॉर्चर कर दिया जाए कि वो सुसाइड के बारे में भी सोचने लगे। और टू कॉज ग्रेव इंजरी और डेंजर टू लाइफ, लिम्ब और हेल्थ, या तो फिजिकल, फिजिकल भी होते हैं ना, फिजिकल क्रुएल्टी की भी बात की जा रही है। तो 498 ए का जो एक्सप्लेनेशन नंबर ए है ये दोनों को कवर करता है, फिजिकल क्रुएल्टी भी और मेंटल क्रुएल्टी भी। अब भले ही किसी से मारपीट ना किया जाए, किसी को थप्पड़ मुक्के या तो लात नहीं मारा जाए, मगर टॉन्ट जो होता है ना वो शरीर पे नहीं अंदर दिमाग में चुभता है, उसे कहते हो मेंटल क्रुएल्टी। तो अगर किसी वाइफ को ऐसी क्रुएल्टी वाले टॉन्ट किए जाए, ऐसे body shaming किए जाए कि तुम बहुत मोटी हो या पतली हो या लंबी हो या छोटी हो या अजीब हो, या तो कोई भी body shaming किया जाए तो वो भी क्रुएल्टी के डेफिनेशन में आएगा। Holding the law as above, when the overt acts herein at the instance of petitioner are evaluated, body shaming and doubting the medical degree of the facto complainant are the allegation against the petitioner. The overt act at the instance of petitioner prima facie to be read as willful conduct which are of such nature to cause injury to mental and physical health of the woman, dealt under section 498A, जो कि अभी हमने बात किया कि अगर body shaming करते हो और वैसे ओवर्ट एक्ट करते हो जिससे कोई महिला अपनी मेंटल स्टेबिलिटी खोने लगे, लगे कि मैं क्यों जी रही हूँ, या वैसे कुछ सवाल आने लगे, तो वो भी क्रुएल्टी आएगा, वो भी पनिशेबल है। The court observed that in order to bring home an offense under 498A, the above ingredients shall be satisfied. If some overt act which would not be likely to drive the woman to commit suicide or to cause grave injury to life, limb or health of the woman, the same would not come under the definition of 498A. तो सिंपल सी बात है कि अगर मेंटल क्रुएल्टी देखा जाए, मेंटल क्रुएल्टी क्या होता है? मेंटल क्रुएल्टी सब्जेक्टिव नेचर का है। सब्जेक्टिव नेचर का है मतलब हो सकता है कि कोई महिला को अगर कुछ ऐसी बातें बोली जाए जिसके बारे में बहुत कॉन्शियस हो और अगर उसे उस बात से टॉन्ट किया जाए तो हो सकता है उसकी मानसिक स्थिति ऐसी हो कि वो she is thinking about committing a suicide, that would fall under mental cruelty. Physical cruelty तो आपको दिख जाता है, चोट लगी है, निशान पड़ गया है, दांत टूट गया है, खून बह रहा है, डैमेज है लिम्ब, हेल्थ या तो लाइफ पे, तो वो फिजिकल क्रुएल्टी है। वैसे ही similarly harassment of a woman by relative without any element of coercing her or any person related to her to meet any unlawful demand of any property, valuable security or account of failure by her or any person related to her to meet such demand also would not come under the definition of cruelty for the purpose of 498A IPC. तो क्या आईपीसी में होगा डिमांड? अगर किसी को टॉर्चर कर रहे हो तो कुछ डिमांड होगा, अगर डिमांड नहीं है तो क्या क्रुएल्टी होगा? ये भी बात यहां पे उठाया गया।
The High Court, in view of the facts and circumstances of the case noted, when the married woman start to reside at a matrimonial home, जब एक महिला अपने मैट्रिमोनियल होम मतलब अपने ससुराल में रहती है, जिस ससुराल में पति के भाई भी रहते हों, it can not be held that a spouse और sibling would not fall under the definition of relative. तो ये नहीं कह सकते कि जो पति के भाई हैं वो रिलेटिव नहीं है, वो भी रिलेटिव होंगे 498 ए के तहत। In such situation, no doubt the relative of husband include a resident of the matrimonial home related to husband, viz. Mother, father, husband, wife or individual, or a son, daughter, brother, sister, nephew, niece of the individual, or a grandson, granddaughter of the individual, or the spouse of the sibling of the husband residing at the matrimonial home. तो यहाँ पे क्लियरली कोर्ट ने पहले तो ये बता दिया कि देखो वो व्यक्ति भी क्या कहलाएगा, वो व्यक्ति भी कहलाएगा आपका रिलेटिव, वो व्यक्ति भी रिलेटिव कहलाएगा, ये तो क्लियर है, रिलेटिव तो होगा। अब उसके बाद क्या, उसके बाद उस व्यक्ति पे सजा होती है। सजा होती है क्या, क्रुएल्टी की पॉइंट वहां पे उठाया गया कि क्रुएल्टी तो होगा ही होगा, क्योंकि अगर कोई भी फिजिकल body shaming किया जाए, आज के समय में इंडिया में तो बहुत ज़्यादा है, इंडिया क्या इंडिया के बाहर भी बहुत ज़्यादा body shaming की जाती है, जहाँ पे किसी के फिजिकल अपीयरेंस को लेके, फिजिकल स्ट्रेंथ को लेके या तो फिजिकल क्वालिटी को लेके लोग उससे body shaming करते हैं। अब अगर वो body shaming इस लेवल का है कि महिला अपना आपा खो दे या तो ऐसी बहकी बातें सोचने लगे, सुसाइड का ख्याल अगर आने लगे, तो वो क्रुएल्टी होगा। और यही बात यहाँ पे क्लियरली कहा गया। मगर सवाल ये भी था कि क्या पति का भाई जो उसी घर में रहता है, क्या वो भी रिलेटिव के डेफिनेशन में आएगा? तो यहाँ पे हाई कोर्ट का, केरला हाई कोर्ट का क्लियर डिसीजन था कि वो भी अंडर द टर्म रिलेटिव जरूर आएगा। जरूर आने से पता चला, आप सभी को पता चला होगा कि हमारा पी टू आई बैच भी आया। पी टू आई बैच में हमारे बहुत सारे बच्चे आए, बट उसके बाद बहुत सारे बच्चों का एक रिक्वेस्ट हुआ कि सर छूट गया या लेट हो गया या सर मुझे अब ज्वाइन करना है। तो जो भी व्यक्ति स्टडी आईक्यू के थ्रू अपने जुडिशरी के कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, वो यहाँ पे seven six four thousand three thousand इस नंबर पे कॉल करके जुडिशरी कॉम्बो बैच में जुड़ सकते हैं। कॉम्बो बैच में जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, नंबर पे कॉल करना है, बताना है कि अमित आनंद यानी कि मैं, मेरी मेंटरशिप चाहिए, और यहाँ पे आपको कोड लगाना है वाई सेवन जीरो सेवन, जिस कोड को लगाने के बाद जो बैच का प्राइस सत्तर हज़ार है वो कम होके पच्चीस हज़ार के आसपास में आपको अवेलेबल होगा अगर आप जुड़ते हैं आज।
याद रखिएगा जो बैच है 30 नवंबर से लॉन्च हो जाएगा, तो उससे पहले जुड़िएगा तो फर्स्ट डे से आप क्लास में प्रेजेंट रहेंगे। उसके बाद जुड़िएगा तो रिकॉर्डिंग देखनी पड़ेगी, रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी, लाइव क्लासेस मिलेगी, हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे, क्रक्स नोट्स मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा। बस शुरुआत से जुड़े रहोगे आप तो लगता है ना कि कुछ छूटा नहीं है, I was already present here. तो आज से ही जुड़े स्टडी IQ के कोर्सेज से, जहां पे आपको आचमन शेखर जी जो कि हरियाणा में इस बार जज बन चुके हैं, वो भी आपको गाइड करेंगे, आपकी मेंटरशिप करेंगे। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। साथ ही साथ ये भी देखिए कि आपके आसपास अगर कोई व्यक्ति body shaming करता है किसी को भी, वाइफ को या किसी दोस्त को, तो ये क्रुएल्टी माना जाता है। अब क्रुएल्टी के डेफिनेशन में तो <clears throat> वाइफ का जिक्र है, मगर क्या ये गलत है, क्या ये सही है, क्या ये आर्टिकल 15 का वायलेशन है या नहीं, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की क्लास में इतना ही, मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए रखिए ख्याल, टेक केयर, जय हिंद।